N T A U G C NET यानी Nimi G net.
Download it on Google Play Store.
हम आपके सामने एक और नए तरह का क्वेश्चन लेके आए हैं डीआई के अंदर। दोस्तों डीआई काफ़ी तरह की हो सकती है और यूजीसी नेट के अंदर वैसे तो सिंपल क्वेश्चन आते हैं, लेकिन थोड़ा सा घुमा फिरा के दे देते हैं वो, और हम समझ नहीं पाते और हमारा जो क्वेश्चन है वो गलत हो जाता है। डीआई के अंदर हमें थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता होती है। दोस्तों आप सभी के सभी पांचों के पांचों क्वेश्चन बिल्कुल राइट कर सकते हैं। दोस्तों ये आप देख सकते हैं 25 जून 2019 का क्वेश्चन पेपर है। इसमें जो पांच क्वेश्चन आए हैं वो हम आपके सामने करवाने वाले हैं। तो इस वीडियो में आप देखना कि आप बिल्कुल आसानी से किस तरह से क्वेश्चन कर सकते हैं और पांचों के पांचों क्वेश्चन बिल्कुल राइट आप किस तरह से निकाल सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों NTA UGC NET exam को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है? नंबर एक पे दोस्तों आपको all 10 unit study notes मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर दो पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर तीन पे दोस्तों आपको सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2020 तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आ चुके हैं वो अलग है, आईसीटी के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर पांच पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें, type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर छह पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप 500 से लेकर 1000 रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पे ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।
ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले हमारा जो क्वेश्चन है इसके अंदर हम देखते हैं क्या दिया हुआ है। इसने यहाँ पे एक टेबल दी हुई है। यहाँ पे क्या है कि छात्र और छात्राएं यहाँ पे दी हुई है, यानी कि जो बॉयज़ और गर्ल्स हैं उनकी संख्या यहाँ पे दी हुई है, ये देख सकते हैं। और ये इन्होंने सब्जेक्ट दिए हुए हैं और ये इनकी कुल संख्या है किसी क्लास के अंदर। अब देखिए इसने क्या कहा है क्वेश्चन के अंदर। क्वेश्चन हम देखते हैं कि अंग्रेजी तथा इन हिंदी विभागों में कुल मिलाकर छात्राओं की कुल संख्या क्या है। और सबसे पहले हमें ये देखना कि यहाँ पे ये देखिए दोस्तों, छात्राओं का प्रतिशत दिया हुआ है, ये इनकी संख्या नहीं है, ये प्रतिशत है। और हमें क्या निकालना है, छात्राओं की कुल संख्या निकालनी है, किस किस के अंदर, अंग्रेजी तथा हिंदी के अंदर निकालनी है। देखिए इस क्वेश्चन को हम किस तरह से करेंगे। सबसे पहले हम अंग्रेजी और हिंदी देख लेते हैं। अंग्रेजी ये है और हिंदी ये है, और छात्राओं की पूछा है तो छात्राओं की एक तो ये होगी और एक ये होगी। ये है हमारे पास परसेंटेज है, और टोटल संख्या कितनी दी है दोस्तों, 300 और 250 यहाँ पे दी हुई है। यहाँ से हमें क्या करना है दोस्तों, हमें यहाँ पे रियल वैल्यू निकालनी है। ये 55% है, 55% की पचपन परसेंट है दोस्तों। अब हमें ये देखना कि कुल वैल्यू तीन सौ है, तीन सौ का पचपन परसेंट कितना होगा, फिर ये साठ है, साठ परसेंट ढाई सौ का साठ परसेंट कितना होगा, वो दोनों निकाल के हमें प्लस करना और फिर बताना है कि इसकी कुल संख्या कितनी होगी। चलिए ये क्वेश्चन मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह से होगा। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं अंग्रेजी की बात करते हैं। अंग्रेजी हमारा ये रहा, इसके अंदर छात्रों का प्रतिशत कितना है, छात्राओं का प्रतिशत कितना है दोस्तों, पचपन परसेंट यहाँ पे दिया हुआ, ये हमने पचपन लिख लिया। मल्टीप्लाई बाय जो हमारे पास कुल संख्या होती है वो हमने लिख लिया, और परसेंटेज हटाने के लिए हम क्या करते हैं, बटे में सौ करते हैं। अब देखिए दो जीरो से ये दो जीरो हमारी ये दो जीरो कट गई। अब हमारे पास क्या रह गया, पचपन गुना में तीन यहाँ पे रह गया। पचपन की जब तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों हमारे पास आ जाएगा एक सौ पैंसठ यहाँ पे आ जाएगा। यानी कि अंग्रेजी के अंदर छात्राओं की संख्या कितनी है, एक सौ पैंसठ है। उसके बाद हम देखते हैं हिंदी में। हिंदी हमारे पास ये है, हिंदी में छात्राओं का प्रतिशत कितना है, साठ परसेंट यहाँ पे दिया हुआ है, और कुल संख्या कितनी है, ढाई सौ यहाँ पे दी हुई है। इसमें भी हम क्या करेंगे, साठ गुना में ढाई सौ बटे में सौ यहाँ पे किया, और एक जीरो से हमारी ये जीरो कट गई और एक जीरो से हमारी साठ वाली ये जीरो कट। अब छः को जब हम पच्चीस से गुना करेंगे तो पच्चीस छिक्का डेढ़ सौ यहाँ पे आ जाएगा, पच्चीस छिक्के एक सौ पचास यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए इन दोनों को हम प्लस करते हैं, एक सौ पचास को और एक सौ पैंसठ को जब हम प्लस करते हैं तो हमारे पास क्या आंसर आएगा दोस्तों, हमारे पास आ जाएगा तीन सौ पंद्रह यहाँ पे आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। अब इसमें बताइए दोस्तों क्या मुश्किल है, कुछ भी तो मुश्किल नहीं है। ये देखिए जोड़ घटा गुना भाग परसेंटेज निकालना, ये हमने आठवीं दसवीं क्लास में किए हुए हैं और बस अब हमें इनको थोड़ा रिवाइज करने की आवश्यकता है। तो बिल्कुल आसान क्वेश्चन आते हैं UGC NET के अंदर, अब तो काफ़ी आसान आने लग गए। दो हज़ार उन्नीस के अंदर जो क्वेश्चन आए हैं दोस्तों बहुत ही आसान क्वेश्चन आए हैं और हमें उम्मीद है कि आगे भी हमारे ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर इकतीस। इसके अंदर इन्होंने क्या दिया है, किस विभाग में छात्राओं की संख्या ज़्यादा है। अब देखिए यहाँ पे अलग-अलग विभाग दिए हुए हैं, यहाँ पे इनमें ये पूछा हुआ कि किस विभाग में छात्राओं की संख्या सबसे ज़्यादा है। अब देखिए मैंने बताया कि ये क्या है, ये परसेंटेज है और ये हमारी संख्या है। अब देखिए इसमें वैसे तो ये लग रहा है कि साठ है, साठ परसेंट ज़्यादा इन सभी के अंदर, लेकिन दोस्तों यहाँ पे परसेंटेज नहीं पूछा, यहाँ पे संख्या पूछी हुई है। अब देखिए साठ को जब हम एक सौ पचास से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास क्या आ गया था दोस्तों, एक सौ पचास आ गया था। एक सौ पचास हमने वैल्यू निकाली पीछे, लेकिन जब हम पैंतालीस को एक सौ, चार सौ पंद्रह से करेंगे तो इसकी वैल्यू अलग आएगी। तो दोस्तों इस तरह से हम यहाँ पे एज्यूम नहीं कर सकते, यहाँ पे हमें इन सभी का निकाल के देखना होगा। चलिए इस क्वेश्चन को हम करके देखते हैं कि किस तरह से ये क्वेश्चन आएगा।
ये देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम भौतिक विज्ञान यानी कि ये है भौतिक विज्ञान, इसको हम लिख लेते हैं। यहाँ पे छात्राओं का प्रतिशत कितना दोस्तों, 45% दिया हुआ है और कुल संख्या कितनी है यहाँ पे 450 है, ये हमने 450 लिख लिया। और अब बात आती है दोस्तों, यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई 100 क्यों नहीं किया। दोस्तों हमें क्वेश्चन निकालना है, हमें एग्जैक्ट वैल्यू वगैरह नहीं निकालनी। अगर यहाँ पे एग्जैक्ट वैल्यू की बात करते तो हम मल्टीप्लाई 100 करते और देखते कि क्या आंसर आता, बिल्कुल एक्यूरेट। हमें यहाँ पे ये देखना है दोस्तों कि किसकी संख्या ज़्यादा है, तो एक टाइम के लिए आप 100 भूल जाइए, 100 हम यहाँ पे नहीं लगा रहे, 100 को हमने कट कर दिया, बगैर 100 लगा के हम देखते हैं, ठीक है। अब देखिए भौतिक विज्ञान में 45 को जब हम 450 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा 20,250 आ जाएगा। अब उसके बाद में रसायन विज्ञान आता है दोस्तों। रसायन विज्ञान हमारे पास ये है, इसमें पैंतीस, पैंतीस गुना में 550 करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास नब उन्नीस हज़ार दो सौ पचास यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद करेंगे हम अंग्रेजी, अंग्रेजी यहाँ पे दिया 55 गुना में 300 करेंगे तो दोस्तों ये आ जाएगा हमारे पास 16,500 आ जाएगा। इसी तरीके से गणित का करेंगे, 40 गुना में 500 करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास दोस्तों 2000 आ जाएगा। इन सभी के अंदर देखिए दोस्तों, इन सभी के अंदर भौतिक विज्ञान की जो वैल्यू है वो सबसे ज़्यादा यहाँ पे दी हुई है। अगर हम इन सभी के बटे में 100 करेंगे, डिवाइड बाय 100 करेंगे तो भी भौतिक विज्ञान की जो वैल्यू है वो ज़्यादा ही आएगी। तो हमें यहाँ पे 100 करने की आवश्यकता नहीं है, डिवाइड बाय 100 करने की आवश्यकता नहीं है, हमें केवल ये पता करना है कि किसकी संख्या ज़्यादा है। तो यहाँ पे हमारा आंसर निकल गया दोस्तों कि भौतिक विज्ञान की जो संख्या है वो ज़्यादा है। तो यहाँ से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते
दोस्तों अगर आपको UGC NET paper second सभी सब्जेक्ट के 2012 से लेके 2023 तक क्वेश्चन पेपर चाहिए विद ऑफिशियल आंसर की और आंसर टिक, तो आप हमारी वेबसाइट Nimi G net ज़रूर विजिट करना। यहाँ पे आपको सभी सब्जेक्ट के क्वेश्चन पेपर के साथ साथ स्टडी नोट्स भी मिलने वाले हैं। अगर आपको स्टडी नोट्स भी चाहिए प्लस में लाइव मॉक टेस्ट भी लेने हैं तो हमारी वेबसाइट Nimi G net ज़रूर विजिट करना। Thank you दोस्तों।
हैं। चलिए अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 32। इसके अंदर इन्होंने क्या कहा है, अंग्रेजी विभाग में सबसे पहले हम बात करते हैं अंग्रेजी विभाग, ये हो गया छात्र छात्रों की संख्या। अब देखिए किस में पूछा है, छात्रों की संख्या इन्होंने पूछा है। छात्र ये रहा हमारा, छात्रों की संख्या अंग्रेजी विभाग में हमारी ये होगी 45, तथा गणित विभाग में छात्रों की संख्या, गणित ये हो गया, गणित में भी छात्रों की संख्या ये 60 होगी, की संख्या का अनुपात हमें निकालना है दोस्तों। अब ये देखिए यहाँ पे इन्होंने प्रतिशत का अनुपात नहीं पूछा, छात्रों की संख्याओं का अनुपात पूछा हुआ है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम जैसे अंग्रेजी में छात्रों की संख्या कितनी है वो निकालेंगे। वो कैसे निकालेंगे दोस्तों, 45 गुना में 300 बटे में 100 जो करते हैं उस तरीके से हम निकालेंगे। अब देखिए इसको कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को।
इसमें सबसे पहले हम गणित में देखते हैं, गणित हमारा इसमें सबसे पहले हम अंग्रेजी में देखते हैं। अंग्रेजी हमारा ये है पचपन गुना में तीन सौ, पचपन गुना में तीन सौ हमने किया, ये आ गया तेरह हज़ार पाँच सौ आ गया। यहाँ भी हम सौ करने की आवश्यकता नहीं है दोस्तों, आप चाहे तो डिवाइड बाई सौ कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, ठीक है। और आगे दोस्तों गणित, गणित हमारा ये है, तो इसमें क्या हो गया दोस्तों साठ गुना में पाँच सौ हो गया, तो यहाँ से कितना आ जाएगा तीन हज़ार, यहाँ से कितना आ जाएगा तीस हज़ार हमारा आ जाएगा। अब देखिए अब हमें इनमें अनुपात पता करना है, ये हमारी संख्या आ गई, अब संख्या का अनुपात हमें पता करना है। अनुपात के लिए क्या करेंगे दोस्तों, साढ़े तेरह हज़ार बटे में तीस हज़ार। अब देखिए दो जीरो से हमारी ये दो जीरो कट गई। अब ये कितने पे कटेगा दोस्तों, तीन पे हम कट करते हैं। अब देखिए तीन पे हम इसको कट करते हैं, ये हो जाएगा दोस्तों वन जीरो जीरो तीन एक कम तीन और ये आ जाएगा ये। अब ये देखिए ये क्या होगा, तीन चौके बारह और तीन पंजे पंद्रह आ गया। अब देखिए अब कितने पे कट रहा है ये, ये पाँच पे कट रहा है दोस्तों, पाँच नीमा पैंतालीस और नीचे कितना आ जाएगा बीस यहाँ पे आ जाएगा। अब देखिए नौ अनुपात बीस हमारे पास यहाँ पे आ गया। नौ अनुपात बीस कहाँ पे, ऑप्शन नंबर टू में ये देख सकते हैं। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर टू आ जाएगा। तो इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। आप प्रैक्टिस करके देखना दोस्तों, ये जितने भी मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ आप वीडियो देखने के बाद इनका स्क्रीनशॉट लेना और इनको कर करके देखना क्या ये आ रहे हैं या आपको नहीं आ रहे। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी होती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं या हमें कमेंट बॉक्स के अंदर जवाब लिख सकते हैं, आपको कोई भी परेशानी है तो। चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर हमारे पास 33 है। इसके अंदर कहा है कि किस विभाग में छात्रों की न्यूनतम संख्या है। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने कहा कि छात्रों की जो संख्या छात्र ये रहा, इसमें सबसे कम संख्या किस विभाग में है वो हमें पता करना है। अब देखिए इसके अंदर भौतिक विज्ञान दिया है, भौतिक विज्ञान हमारा ये हो गया, फिर अंग्रेजी ये हो गया, हिंदी ये हो गया और गणित हमारे पास ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे छात्रों की संख्या यानी कि पहले हमें इनके अंदर पता करना है, फिर ये पता करना है, फिर हमें ये पता करना है और फिर हमें ये पता करना है। यहाँ पे अगर आप चाहे तो लॉजिक भी लगा सकते हैं दोस्तों। ये देखिए इसके अंदर पचपन को जब हम चार सौ पचास से गुना करेंगे तो ये काफ़ी बहुत बड़ा आएगा, फिर पैंतालीस को तीन सौ से कम करेंगे तो ये थोड़ा कम आएगा, फिर देखिए चालीस को ढाई सौ से गुना करेंगे और फिर साठ को पाँच सौ से गुना करेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा हिंदी का है दोस्तों, ये देखिए आप थोड़ा सा लॉजिक लगाने की कोशिश कीजिए, ध्यान से देखिए। चालीस गुना जब दो सौ पचास करेंगे तो इसकी वैल्यू सबसे कम आती हुई हमें दिखाई दे रही है। तो यहाँ से आप जल्द, अगर आपके पास टाइम कम है तो यहाँ पे जल्दी से आप ऑप्शन नंबर थ्री पे राइट क्लिक कर सकते हैं, और अगर आप करके देखना चाहो तो करके भी देख सकते हैं। ये देखिए दोस्तों हम करके देख लेते हैं। भौतिक विज्ञान पचपन गुना में साढ़े चार सौ करेंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा चौबीस हज़ार सात सौ पचास आ जाएगा, अंग्रेजी में इतना आ जाएगा, गणित में इतना आ जाएगा और हिंदी में इतना आ जाएगा। तो इन सभी में आप देख सकते हैं कि जो हिंदी की वैल्यू है हिंदी में छात्रों की जो संख्या है वो सबसे कम यहाँ पे हमारे पास आ रही है। और कई दोस्त इसमें ये भी कह सकते हैं कि सर बच्चों की जो संख्या, टोटल संख्या तो यहाँ पे 500 से ज़्यादा है ही नहीं, लेकिन आप निकाल रहे हैं 10,000 निकाल रहे हैं। दोस्तों ये 10,000 नहीं है, यहाँ पे हमें डिवाइड बाय 100 भी करना है। 100 हम कब करेंगे, जब हमें एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है। यहाँ पे अगर ये दिया हुआ होता कि छात्रों की न्यूनतम संख्या कितनी है, अगर वो कितनी पूछते ना तो हम डिवाइड बाय 100 करते, लेकिन हमें यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, आप करना चाहे तो कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल जल्दी और आसानी से क्वेश्चन निकाल सकते हैं। और अगर आपको किसी भी तरह की कोई परेशानी है तो आप हमें पूछ सकते हैं। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का हमारा ये क्वेश्चन आसानी से समझ में आ गया होगा।
दोस्तों NTA UGC NET exam को देखते हुए हमने आप सभी के लिए एक स्पेशल पेड कोर्स लॉन्च किया है, complete study course for paper first. इस कोर्स में आपको क्या क्या मिलने वाला है? नंबर एक पे दोस्तों आपको all 10 यूनिट स्टडी नोट्स मिलेंगे हिंदी इंग्लिश में। नंबर दो पे दोस्तों आपको ऑल 10 यूनिट की एड फ्री वीडियोस मिलेंगी। नंबर तीन पे दोस्तों आपको सभी शिफ्ट के क्वेश्चन पेपर हिंदी इंग्लिश में मिलेंगे। नंबर चार पे दोस्तों आपको 2012 से लेकर 2020 तक जो भी हमारे क्वेश्चन आए हैं वो यूनिट वाइज किए हुए मिलेंगे। जैसे कि हमारे रिसर्च के क्वेश्चन आज तक जो आज के वो अलग है, आईसीटी के अलग है, कम्युनिकेशन के अलग है, सभी यूनिट के क्वेश्चन आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर पांच पे दोस्तों जो सबसे यूनिक चीज आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, हमने यूनिट में से सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी अलग किए हुए हैं। जैसे कि रिसर्च में हम बात करें type of research, type of hypothesis, type of sampling, इस तरह से हम बात करें टीचिंग में type of teaching method, model of teaching, इस तरह से सभी यूनिट के सब टॉपिक वाइज क्वेश्चन भी आपको अलग किए हुए मिलेंगे। नंबर छह पे दोस्तों आपको मोस्ट रिपीटेड होने वाले क्वेश्चंस के बारे में बताया जाएगा, इनके नोट्स दिए जाएंगे, इनकी वीडियोस आपको मिलेगी, प्लस में आपको लाइव मॉक टेस्ट भी मिलेगा इनका। दौरान आपको किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो आप हमें व्हाट्सएप पे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप 500 से लेकर 1000 रुपए में इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और समय समय पे ऑफर चेंज होता रहता है, तो आप नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां से इस कोर्स को बाय कर सकते हैं। Thank you दोस्तों।